दोस्तों welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पेशीय ऊतक की, जिस, जिसे मस्कुलर टिश्यू भी कहते हैं। तो इस वीडियो में जानेंगे पेशीय ऊतक क्या होता है, पेशीय ऊतक के प्रकार के बारे में, उनकी संरचना के बारे में तथा उनके सभी के कैसे होते हैं, कैसे कार्य करते हैं, किस प्रकार शरीर से जुड़े रहते हैं, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक देखना। तो चलिए देखते हैं पेशीय ऊतक। तो जानिए, पहले समझते हैं पेशीय ऊतक है क्या। पेशीय ऊतक ऐसे ऊतक होते हैं हमारे शरीर में, ऐसा कोशिकाओं का समूह, हमारे शरीर का ऐसा कोशिकाओं का समूह जो हमारी गति, गमन, संकुचनशील क्रियाएं करने के लिए उत्तरदायी होता है। मतलब जैसे हम हाथ हिला रहे हैं, हम पैर हिला रहे हैं, हम चल रहे हैं, तो ये सब काम हमारा पेशीय ऊतक ही करता है। तो इसके लिए जो ऊतक उत्तरदायी होता है, जो कोशिकाओं का समूह उत्तरदायी होता है, उसे ही पेशीय ऊतक कहा जाता है। तो यहाँ पर मैंने और भी अच्छे से लिखा हुआ है, तो चलिए यहाँ पे पढ़ लेते हैं इसे। तो दोस्तों यहाँ पर कह रहा है जीवधारियों में गमन एवं गति के लिए जो ऊतक होता है उसे पेशीय ऊतक। जैसा कि मैंने बताया, जैसे चलना, हाथ हिलाना, गति एवं गमन के लिए जो ऊतक आवश्यकता है उसे पेशीय ऊतक कहते हैं। पेशीय ऊतक की कोशिकाएं संकुचनशील होती है, मतलब सदैव काम करती रहती है, क्योंकि इनमें क्योंकि इनमें मायोसी मायोसिन तथा एक्टिन नामक प्रोटीन पाई जाती है। इनमें दो प्रोटीन पाई जाती हैं, एक तो होती है हमारी मायोसिन और एक होती है हमारी एक्टिन नामक दो प्रोटीन हमारी पाई जाती है। क्वेश्चन ऑप्शनल भी, भी आ सकता है मल्टीपल चॉइस में। तो और यह शरीर का लगभग 40 से परसेंट, मतलब अगर हमारे शरीर का 100 परसेंट भाग है तो ये 40 परसेंट भाग सिर्फ हमारी ये पेशीय ऊतक ही बनाता है, क्योंकि ये सारे अंगों में फैली रहती है, चाहे वो आँख हो, नाक हो, मुंह हो, हाथ हो, पैर हो, कहीं पर भी हो, क्योंकि ये सारी क्रियाएं तो हम करते ही रहते हैं। तो ये 40 से 50 परसेंट भाग बनाती है पूरे शरीर का। इनकी संरचना कोशिकाएं लंबी, सक्रिय व बेलनाकार होती हैं। तो यहाँ पर तो यहाँ पर लंबी, सक्रिय व बेलनाकार होंगी, क्योंकि इनकी कोशिकाओं का ये आकार बता रहा है किस प्रकार ये हो सकती है। अब बात करते हैं पेशीय ऊतक के प्रकार के बारे में। ये तीन प्रकार की होती है, तो इनके चलिए तीनों प्रकार के बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारा पहला है रेखित या ऐच्छिक पेशी, अरेखित या अनैच्छिक पेशी, तीसरा है हृदय पेशी। तो सबसे पहले बात करते हैं रेखित या ऐच्छिक पेशी की। तो रेखित या ऐच्छिक पेशी क्या होता है? कभी-कभी आपको ऐसे क्वेश्चंस भी दे देगा कि रेखित पेशी की परिभाषा लिखो तथा इसके कार्य लिखो, फिर दे देगा ऐच्छिक पेशी की परिभाषा लिखो इसके कार्य, दोनों में से कोई दे सकता है, लेकिन हमें लिखना एक ही है। तो यहाँ पर रेखित पेशी क्या हो सकती है, चलिए ये जानते हैं।
यहाँ पर ये ऐच्छिक पेशी से तो स्पष्ट ही हो गया होगा कि ऐसी पेशियां जो हमारे इच्छा अनुसार कार्य करें, जो हमारे काबू में रहती हैं, जिन्हें हम अपनी इच्छा अनुसार हिला डुला सकते हैं, यहाँ वहाँ कर सकते हैं, उन्हें ऐच्छिक पेशियां कहते हैं, अरेखित पेशियां कहते हैं। तो ये गर्दन में पाई जाती है, हाथ, पैर, जबड़े, उदर आदि में पाई जाती है। यहाँ पर इन सब का होता है। तो फिर और फिर हमारा अगला है अरेखित या अनैच्छिक पेशी। अरेखित पेशियां वे, यहाँ पर तो आपको पता है अनैच्छिक पेशी से कि अनैच्छिक पेशियां वे पेशियां हैं जो हमारे इच्छा अनुसार कार्य नहीं करती, जिन पर हमारा काबू नहीं होता, हमारा नियंत्रण नहीं होता, जिन्हें हम अपनी इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करवा सकते। तो ये ये हमारी जैसे बता देता हूँ, जैसे आप सड़क पे जा रहे हैं, आप को, कोई ट्रक आई और अचानक एक धूल का कण आपकी आंख में पड़ गया और आपकी आंख तुरंत बंद हो जाती है। या और भी ले ले कि आप रास्ते से चलते हुए जा रहे हैं और आपकी पैर में अचानक एक कांटा धंस गया और तुरंत आपका पैर ऊपर हो जाता है। तो इस प्रकार की ऐसी पेशियां हमारी अनैच्छिक पेशियां होती हैं। तो वे पेशियां हमारी अरेखित अनैच्छिक पेशियां से और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, आँख की पलक का हिलना डुलना और आँख के सामने हाथ ले जाने पर तुरंत प्रतिवर्ती क्रिया का हो जाना, तो ये सब हमारे अरेखित अनैच्छिक पेशी के उदाहरण हो सकते हैं। फिर हमारा अगला है हृदय पेशी। हृदय पेशी क्या हो सकती है, कैसे? तो हृदय पेशी जैसे ये हो सकती है जीवन से मरण तक, मतलब जब से इंसान का जन्म हुआ मृत्यु तक ये पेशियां बिना थके हुए, ये भी अनैच्छिक है लेकिन ये बिना थके हुए, इन ऐच्छिक अनैच्छिक पेशियों पर तो हम कुछ समय के, तो ये अनैच्छिक पेशियों की तरह जैसे अनैच्छिक पेशियों तो हम कुछ समय तक अपने, जैसे कांटा मान लिए आपके पैर में धंस गया तो आप थोड़ी देर तक बहुत ही प्रयास करके उसे थोड़ी देर रोक सकते हैं। आँख की पलक को झपकने से थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं। प्रतिवर्ती क्रिया में आँख में हाथ थोड़ी देर रोक सकते हैं, लेकिन हृदय पेशी वे पेशियां होती हैं जिन पर हम हमारा किसी भी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं होता, हम इन्हें नियंत्रित नहीं कर सकते। जैसे हृदय, हृदय हो गया हमारा, ये जीवन से मरण तक धड़कता रहता है, इसे हम इसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इस प्रकार की पेशियां ये हृदय पेशियां कहलाती हैं। तो इनकी चलिए संरचना देख लेते हैं किस प्रकार की होती हैं। तो दोस्तों ये हमारा एक अरेखित या अनैच्छिक पेशी का एक चित्र हो गया, ये हमारी ऐच्छिक पेशी का एक चित्र हो गया। तो आप ये दोनों चित्र अच्छे से बना लीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर हृदय पेशी की। तो ये हमारा हृदय पेशी हार्ट का चित्र है, तो ये हार्ट का चित्र आप बना सकते हैं और यही हमारी अरेखी या हृदय पेशी है। तो यहाँ पर मैंने तीनों पेशियों के आपको संरचना, कार्य सब कुछ अच्छे से बता दिए, आप समझ गए। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में बताना वीडियो कैसा था, पेशीय ऊतक अच्छे से समझ गए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले topic के साथ, नए topic के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।